गला जब आप पिस्ते दी करन जा रहे हैं, देखो होण सरदियां दवी चसी, कई तरह दे ड्राइफ्रूट्स, नट्स और सीट्स, खांदे हैं, खाने भी चाहे देने, साड़ी बॉड़ी ली बहुत जादा हैल्दी ने, हल्थ बेनिफिट स्टेट्स आ रहे हैं, अज पिस् से भी चाहे देवी चाहे हैं, कि किस तरह देवें यह तो आड़ी मदद कर देने, कई हल्थ इशूस और की वे बदाम, काजू ते अक्रोड तो भी वदिया तो आड़ी साबत हो साग देने, सो रेगुलर लिमिटेड मात्रा विच तुसी खांदे हो, ता तो आनू यह बहु सकती है, इवन इस दिना तो आनू फैट भी जादा, इंविजिबल फैट जड़ा जड़ा जादा मिल रहा होंदा है, ते जे तुसी अपना वेट लॉस करना चाहन दे हो, ता इसे फायदे दी जगा तो आनू उस तो नुक्सान भी हो सकता है, इसलिए लिमिटेड मात्रा व इसलिए लग लग विटामिन भी बारे में ज़रूर दसांगी, ताके तुसी समझ सको कि कीवे तो आड़ी बॉडी नू सेह तुनू फायदा देन वाले ने से टेस्टी ही नहीं है, बहुत ही जादा गुनकारी भी ने, और ना दिना जास सिगाल का लिए ते से प्रोटीन अ आगनीज है, कॉपर है, फॉस्फोरस है, तो आओ उन तो नहीं है, डिटेल विच विटामिन बारे दाजी हैं, जो इस विच मिल रहे ने, जो खास और ते काजू अते बदाम या क्रोड तो भी ज्यादा तो आणू पिस्ता है तो ही मिलन वाले ने, सब तो पहलां जो मैं ग बहुत कर दे नर्वर्स सिस्टम जड़ा है, सब्सक्राइब करें उजे विच बहुत हैल्प करदा और इवन असी जो खाना खारे होने है ना चाहिए सी कार्ब्स खारे हैं, प्रोटीन है, फैट है, उस खाने नो energy विच कनवर्ट कर दे लेइज है, सारे वी कॉम्प्लेक्स बिटामिन का नारन मैं गल करना चाहूं गि उन्हाल अक्सर भी 9 मिच भी अकसर देखाCar जान दाना across विटामिन B1 दी डेफिशेंसी जुरूर चाल रही हुंदी है सो विटामिन B1 अगर प्रॉपर सही मात्रा विश तो आड़ी डाइट विच है ना ता तुसी डिप्रेशन अगर ता अनो फील हो रहा है तो ओ भी कदे नहीं होएगा अगर तुसी विटामिन B1 अच्छी मात्रा विच लह रहे हो तो सिर्फ पिस्ता तो ही नहीं हर या सबसियां तो तो आनो विटामिन B1 या होर भी टेर सारे विटामिन जो है मिल जान देने तो ज़रूर अपनी डाइट विचिना अनो लग रखो अग्व मैं गल करा विटामिन B3 नायसिन जो के कई तुना दे साथे हॉर्मोन्स लहीं बहुत ज़रूरी है किसनों स्ट्रेस दी प्राब्लम हो रही है या सेक्स हॉर्मोन्स भी असी गल का लिए उथे वी विटामिन B3 बहुत जादा मदद कारता है डाइट विच एवी होना बहुत जादा अर्कुलेशन जड़ी है और सही बढ़े चालदी रवे उजह लहीं ज़रूरी है कि ते भी इंफ्लमेशन यानि के सोजिश हो रही है उथे वी विटामिन B3 बहुत जादा मदद का रहे है साथी स्किन अच्छी बढ़ी रहे एज दे नाल नाल जो है स्किन ग्लोइं रहे त या ओदे विच भी विटामिन B3 बहुत वड़ा रोल प्ले कारदा है अगो अगर मैं गल करां विटामिन B6 विटामिन B6 बहुत जादा खास है खून दी फरमेशन यानि खूर बनान दिलए बहुत ज़रूरी है जिनना नो नीद दी प्रॉब्लम है नीद आंदी नहीं है त होना विच किते ना किते है विटामिन B6 जो है डेफिशेंसी ज़रूर चाल रही है जड़े बड़ी जल्दी बीमार पह जान देने उनना नो भी त्यान ज़रूर रखना चाहता है कि उन्हों दी डाइट दे विच सारे विटामिन्स प्रॉपरली हो स्पेशली अप अगर व विटामिन B6 जो है बडाम काजू यां खरोड दे मुकाबले जाद है पार अगर मैं तो विटामिन B6 जे होर सोर्सी जिगाल करा था ग्रीन लिफी वेजिटेबल्स जनिया जिनने तुसी सालेड्स लेंदे हो खाओगे तो उन्हों उन्हों सब रलियां मिलियां हरियां विटामिन B6 की सारे विटामिन B, विटामिन C बहुत अच्छी मातरा विच तो आनू मिलन जा रहे ने फिलाद पिस्टे तो भी तो आनू चंगी मातरा इजनाल जरूर मिल रही है अग्भू मैं गल करा विटामिन B7 जो कैसी अकसर सुन दिया ना हेर्स ही ग्रोथ हूं प्र विटामिन B7 जो कंट्रोल करता है इना थी सारे वर्किंग नूँ तो इसलिए विटामिन B7 जो पर भी फोकस करना बहुत जरूरी है तो आनू एच्छी मातरा विच पिस्टा तो भी मिल जाएगा गोगल करिए बहुत एक खास विटामिन B9 फॉलिट जिन्हों आपको फॉल विटामिन B9 विटामिन B9 जो बहुत होना जरूरी है तुसी देखे होना प्रग्नेंसी जदो हुंदी है किसी लेडी दी तो उन्हों फॉलिक एस्टेड अलाग तो जरूर दिता जाना इसलही क्योंकि नर्वर सिस्टम नू भी कंट्रोल करता है सही तरह बनाई रखता है औ रेड ब्लेड सेल जड़े हुंदी है उसनों बनाऊं दे विच मदद कार दे जिनना नू भी खूंदी कमी है रेड ब्लेड सेल काटने उन्हा धी डाइट विच विटामिन B9 यानि के फोली कैसेड दा होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है सो ओवराल तुसी ए समझलो जिन एक खाणा एनर्जी विच कनवर्ट नहीं हो पांदा ताहुंदा है मुटापा ताहुं तुसी समझलो कि जिनना से बाहर दा खाणा खा रहे हैं उस दिन आल एना सारे विटामिन Z सानू डेफिशेंसी हो जानी है जिस करके साड़ा खाया पिया एनर्जी विच कनवर्ट ना नहीं है इनर्जी इसलिए नहीं है क्योंकि विटामिन Z कमी है सो जरूर इना चीजांते फोकस करो पिस्ता सही मात्रा विच जरूर डेली खाओ या फिर जिनने भी नट्स और शीर्ट आपा कर रहे हैं गल कर देली बदल बदल के खाओ हर एक देविच कुछ अलग तरह दे म जालोगे शुरू करोगे ता जो तो आड़ी आदत पकी बान जाएगी तो आड़ा रूटीन बान जाएगा ता अनो खुद नो अपने आप दे विच बहुत फर्क फील होन वाला है और तो अनो कोई भी बजारू सप्लिमेंट खान दी जरूरत विल्कुल भी नहीं पैन वा हात्रा विच और सही टांग देना खाओ तांके तो आनो इसे टेर सारे हल्थ बेनिफिट जरूर मिल सकर आज दी वीडियो वदिया लगी है ता इसनो लाइक के शेयर जरूर कर देना कमेंट करके विए अपने विचाव मेरे ना जरूर साजे करना पेज नो हले तक फॉलो न सब्सक्राइब नहीं किता है तो फटावर्ट सब्सक्राइब भी कर देओ मिलांगे जल्दी ही सेहतना जुड़ी हो और खास जानकारी देनार पिलहार ले देओ जी इजाज़त साश्रीकार